नमस्कार दोस्तों, Kamyabitak यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। Today's GK सीरीज में आपका स्वागत है। 5 मई के महत्वपूर्ण बने प्रश्न, जीके के क्या-क्या प्रश्न हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। तो शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश दुनिया में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? ऑप्शन ए है बांग्लादेश, ऑप्शन बी है भारत, ऑप्शन सी है ब्राजील, ऑप्शन डी है चीन। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी भारत। हाल ही में पश्चिम बंगाल में बैरकपुर निर्वाचन क्षेत्र के सांसद ने कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल से मुलाकात की और उन्हें जूट किसानों, श्रमिकों, समग्र जूट उद्योगों से संबंधित मुद्दों से अवगत कराया। जूट एक रेशेदार पौधा है जिसके रेशे से बोरे, दरी, टाट, रस्सियाँ, कागज और कपड़े बनाए जाते हैं। भारत विश्व का सबसे बड़ा जूट उत्पादक देश है, इसलिए विकल्प बी सही है। वैश्विक जूट उत्पादक में भारत का योगदान 50% से अधिक है, इसलिए हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन बी भारत। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक, भारतीय संविधान लाभ के पद को परिभाषित नहीं करता। कथन दो, संविधान में लाभ के पद का कोई उल्लेख नहीं है। उपयुक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो, ऑप्शन डी न तो एक न ही दो। तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए केवल एक। हाल ही में चुनाव आयोग ने झारखंड के मुख्यमंत्री को लाभ का पद के मामले में नोटिस जारी किया है। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा 9 के तहत प्रधानमंत्री को सरकारी अनुबंध में प्रवेश करने के लिए अयोग्यता का सामना करना पड़ सकता है। भारत का संविधान लाभ के पद को परिभाषित नहीं करता है, इसलिए कथन एक सही है। संविधान में उल्लेख इसका उल्लेख अनुच्छेद 102 एक और अनुच्छेद एक सौ इक्यानवे एक के तहत किया गया है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। तो इस प्रकार हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन ए केवल एक। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से देश Tunisia के साथ सीमा साझा करते हैं? एक मिस्र, दो अल्जीरिया, तीन लीबिया। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल एक और तीन, ऑप्शन डी एक दो तीन। तो इसका उत्तर है दो और तीन, अल, अल्जीरिया और लीबिया।
Tunisia राष्ट्रपति ने राजनीतिक संकट को हल करने के लिए राष्ट्रीय संवाद शुरू करने की घोषणा की है, लेकिन इसमें विपक्षी दलों को शामिल नहीं किए जाने से इस पर विवाद हो रहा है। Tunisia उत्तरी अफ्रीका का एक देश है। Tunisia पश्चिमी और दक्षिण पश्चिम में अल्जीरिया से, दक्षिण पूर्व में लीबिया से तथा पूर्व और उत्तर में भूमध्य सागर से घिरा है, इसलिए विकल्प बी सही है। तो इस प्रकार हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन बी केवल दो और तीन, अल्जीरिया और लीबिया। अगला प्रश्न, GST collection में वृद्धि में निम्नलिखित में से कौन से कारण हैं? एक, इकोनॉमिक्स रिकवरी, दो, कर चोरी कदम, तीन, मुद्रा स्फीति। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल एक एक और तीन, ऑप्शन डी एक दो तीन। तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी एक दो तीन। हाल ही में वस्तु और GST कर यानी जी वस्तु और सेवा कर यानी GST collection में रिकॉर्ड बढ़ोतरी दर्ज की गई है। केंद्र के अनुसार इकोनॉमिक रिकवरी, कर चोरी रोधी कदम GST राजस्व बढ़ाने में योगदान दे रहे हैं। हालाँकि विशेषज्ञों ने मुद्रा स्फीति और आयात बढ़ाने का GST संग्रह में रिकॉर्ड बढ़ोतरी का कारण माना है, इसलिए विकल्प डी सही है। आंकड़ों की माने तो इस महीने मुद्रा स्फीति अधिक होती है, उस महीने GST collection भी बढ़ जाता है। तो इस प्रकार हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन डी एक और दो तीन सही हैं। अगला प्रश्न, Atal New India Challenge निम्नलिखित में से किस संगठन का प्रमुख कार्यक्रम है? ऑप्शन ए नीति आयोग का, ऑप्शन बी विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय का, ऑप्शन सी रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन का, ऑप्शन डी भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का। तो हमारे इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन ए नीति आयोग। हाल ही में Atal New India Challenge के दूसरे संस्करण के प्रथम चरण का शुभारंभ किया है। Atal new India challenge Atal innovation mission के तहत नीति आयोग का एक प्रमुख कार्यक्रम है, इसलिए विकल्प सही है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य उन प्रौद्योगिकी आधारित नवाचारों का समर्थन और पोषण करना है जो राष्ट्रीय और क्षेत्रीय महत्व को चुनौतियों का समाधान करते हैं। तो इस प्रकार हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन ए नीति आयोग। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सेमीकंडक्टर का उदाहरण है? एक सिलिकॉन, दो जर्मेनियम, तीन गैलियम आर्सेनाइड। दिए गए कूट का प्रयोग सही उत्तर दीजिए। ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल एक दो तीन, ऑप्शन डी एक दो तीन। तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी एक दो और तीन।
सेमीकंडक्टर एक सेमीकंडक्टर एक ऐसी सामग्री होती है जिसका चालकता कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच होती है। सेमीकंडक्टर डायनामो, ट्रांजिस्टर, एकीकृत सर्किट सहित विभिन्न प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में निर्माण में प्रयोग होता है। इस तरह के उपकरणों को उसकी कॉम्पैक्टनेस, विश्वसनीयता, बिजली दक्षता और कम लागत के कारण व्यापक लोकप्रियता मिलती है। सेमीकंडक्टर के कुछ उदाहरण हैं सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम आर्सेनाइड, इसलिए विकल्प डी सही है। तो इस प्रकार हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन डी, एक, दो और तीन। अगला प्रश्न, Denmark के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक है, Denmark पोलैंड के साथ सीमा द्वारा सात सीमा द्वारा सीधे यूरोप से जुड़ा हुआ है। दो, यह एक संवैधानिक राजतंत्र है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सही है या से सही है या है? कथन केवल एक, कथन ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी दोनों एक और दो, ऑप्शन डी न तो एक और न ही दो। इसका उत्तर है ऑप्शन बी केवल दो। Denmark जटलैंड प्रायद्वीप पर स्थित एक देश है। Denmark प्रायद्वीप के पूर्व में 400 से अधिक द्वीपों का एक द्वीप समूह है। जर्मनी के साथ अड़सठ किलोमीटर की सीमा के साथ Denmark सीधे यूरोप से जुड़ा हुआ है, इसलिए कथन एक सही नहीं है। Denmark में एक ही समय में लोकतंत्र और राजतंत्र दोनों मौजूद हैं, लेकिन यह संवैधानिक राजतंत्र है, इसलिए कथन भी सही है। इसका अर्थ है कि सम्राट की शक्ति संवैधानिक अधिनियम द्वारा सीमित है। तो इस प्रकार हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन बी केवल दो। अगला प्रश्न, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक के संबंध में निम्नलिखित में से किन देशों की रैंकिंग भारत से बेहतर है? एक श्रीलंका, दो पाकिस्तान, तीन म्यांमार, चार बांग्लादेश, पाँच नेपाल। दिए गए कूटों का प्रयोग कर कर सही उत्तर को चुनिए। ऑप्शन ए केवल एक, दो और चार, ऑप्शन बी केवल एक और पाँच, ऑप्शन सी केवल चार और पाँच, ऑप्शन डी केवल एक, तीन और पाँच। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी केवल एक और पाँच। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंकिंग पिछले साल की तुलना में एक सौ बयालीसवें स्थान से गिरकर एक सौ पचासवें स्थान पर आ गई है। इस सूचकांक में पाकिस्तान की जो रैंक है एक सौ सत्तावन है, श्रीलंका की एक सौ छियालीस है, बांग्लादेश की एक सौ बासठ है और म्यांमार की एक सौ छिहत्तरवें स्थान पर रखा गया है। नेपाल वैश्विक रैंकिंग में तीस अंकों का बड़ा बढ़त के साथ छिहत्तरवें स्थान पर पहुंच गया है, इसलिए विकल्प बी सही है। Norway, Denmark, Sweden, Estonia, Finland क्रमशः पाँच देश देशों में शामिल है। एक सौ अस्सी देशों की सूची में उत्तर कोरिया सबसे नीचे रहा है।
तो इस प्रकार हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है केवल एक और पाँच, नेपाल और श्रीलंका। अगला प्रश्न, हाल ही में खबरों में रहा NATGRID किसके तत्वा तत्वावधान में संचालित होता है? ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, ऑप्शन बी रक्षा मंत्रालय, ऑप्शन सी गृह मंत्रालय, ऑप्शन डी श्रम मंत्रालय। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी गृह मंत्रालय। हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बेंगलुरु में नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड परिषद का उद्घाटन किया है। नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड या NATGRID आतंकवाद विरोधी उद्देश्यों के लिए एक एकीकृत इंटेलिजेंस डेटाबेस संरचना है। यह भारत सरकार के तहत विभिन्न प्रमुख सुरक्षा एजेंसियों के डेटाबेस को जोड़ता है, जिन्हें सुरक्षा एजेंसियों द्वारा आसानी से एक्सेस किया जा सकता है। NATGRID गृह मंत्रालय के तत्वावधान से संचालित होती है, इसलिए विकल्प सी सही है। तो इस प्रकार हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन सी गृह मंत्रालय के तहत संचालित होता है। अगला प्रश्न, पी सेवेंटी फाइव परियोजना निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए नैनो उपग्रह, option B anti narcotics, option C Covid nineteen के टीके, ऑप्शन डी पनडुब्बी। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी एंटी नारकोटिक। हाल ही में फ्रांस के नेवल ग्रुप ने घोषणा की है कि वह नेवी के P seventy five India project के लिए बोली नहीं लगाएगा। P seventy five P seven hundred fifty one project diesel electronic पनडुब्बियों का एक वर्ग है, जिसे भारत सेना के लिए बनाया जाना जाना है, इसलिए विकल्प बी सही है। इस परियोजना के तहत भारतीय नौसेना द्वारा छह पारंपरिक डीजल इलेक्ट्रॉनिक अटैक पनडुब्बियों का अधिग्रहण करने का लक्ष्य रखा गया है। मेक इन इंडिया पहल के तहत सभी छह पनडुब्बियों का निर्माण भारत में होने की उम्मीद है। इस प्रकार हमारे इस प्रश्न का उत्तर हो जाता है एंटी नारकोटिक्स, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न, जनसंख्या के अनुसार निम्नलिखित G-7 देशों की आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। एक फ्रांस, दो इटली, तीन जर्मनी, चार जापान, पाँच अमेरिकी। तो ऑप्शन ए है एक दो तीन चार पाँच, ऑप्शन बी है तीन दो एक चार पाँच, ऑप्शन सी है तीन दो एक पाँच चार, ऑप्शन डी है दो एक तीन चार पाँच। तो इसका उत्तर ऑप्शन डी दो दो एक तीन चार पाँच। ग्रुप ऑफ सेवन एक अंतर सरकारी राजनीतिक मंच है। यह दुनिया की सात सबसे बड़ी विकसित और उन्नत अर्थव्यवस्था वाले देशों का समूह है। इसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल है। इसके अलावा यूरोपीय संघ और एक गैर गणना सदस्य है। जनसंख्या के अनुसार इस समूह में देशों की आई आरोही क्रम है। जनसंख्या पहले नंबर, दूसरे नंबर पर इटली, तीसरे पर फ्रांस, चौथे पर यूनाइटेड किंगडम, पांचवें पर जर्मनी, छठे पर संयुक्त राज्य अमेरिका। इसलिए विकल्प डी सही है। तो इस प्रकार हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाता है ऑप्शन डी दो एक तीन चार पाँच।
आज का अभ्यास प्रश्न आपको इसके उत्तर कमेंट बॉक्स में देना है। भारत में सहायक संधि का व्यापक प्रयोग किस किसने किया? ऑप्शन ए रॉबर्ट क्लाइव ने, ऑप्शन बी वॉरेन हेस्टिंग ने, ऑप्शन सी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, ऑप्शन डी लॉर्ड वेलेजली ने। इसका उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में दें। सुरक्षित रहें, सेफ रहें और हम कल मिलते हैं अगले और प्रश्नों की अगली सीरीज में। वीडियो देखने के लिए सभी को धन्यवाद।